आज हम देखेंगे दंड आलेख और द्विदंड आलेख से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण। दर्शाए गए दंड आलेख यानी Bar Graph में एक अस्पताल में आने वाले मरीजों की संख्या को निरूपित किया गया है। दंड आलेख पढ़कर निम्न सवालों के उत्तर दीजिए। कौन से दिन अस्पताल आने वाले मरीजों की संख्या कम रही? दर्शाए गए दंड आलेख में विभिन्न दिनों पर अस्पताल में आने वाले मरीजों की संख्या दंड की लंबाई के रूप में निरूपित की गई है। इस तरह से जिस दंड की लंबाई सबसे कम होगी, वह हमें इस सवाल का जवाब देगा। हम देखते हैं कि रविवार और मंगलवार के दिन मरीजों की संख्या दर्शाने वाले दंडों की लंबाई समान है एवं वह दूसरे सभी दंडों की लंबाई से छोटी है। इसलिए हम कह सकते हैं कि अस्पताल में रविवार और मंगलवार के दिन सबसे कम मरीज आए। सोमवार, बुधवार और बृहस्पतिवार के दिन अस्पताल में आने वाले मरीजों की कुल संख्या क्या है? दंडों की लंबाइयों के आधार पर हम कह सकते हैं कि अस्पताल में सोमवार के दिन 22 मरीज आए, बुधवार के दिन 13 मरीज आए तथा बृहस्पतिवार के दिन 15 मरीज आए। इस तरह से सोमवार, बुधवार और बृहस्पतिवार के दिन अस्पताल में आने वाले मरीजों की कुल संख्या 22 धन 13 धन 15 बराबर 50 है। अब आप शनिवार और शुक्रवार के दिनों पर अस्पताल में आए मरीजों की संख्या में अंतर स्वयं ज्ञात कीजिए। अगला उदाहरण, निम्नलिखित सारणी में विभिन्न महीनों में रोहित और मोहित को बिजली का कितना बिल आया, यह दर्शाया गया है। दी जानकारी को द्विदंड आलेख यानी Double Bar Graph के रूप में निरूपित कीजिए। आंकड़ों को देखकर क्या आप बता सकते हैं कि यह सुविधाजनक पैमाना क्या होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यह सबसे छोटी संख्या 950 है तथा सबसे बड़ी संख्या 1600 है। इसलिए यहाँ हमें शून्य से शुरुआत करना आवश्यक नहीं, बल्कि हम 900 से 1700 तक की संख्याएँ ले सकते हैं। हम एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा बनाकर यह दर्शाएँगे कि हम शून्य से 900 तक की संख्याएँ नहीं दर्शा रहे हैं। शून्य से 900 तक की संख्याएँ न होने से अब हमें पैमाना लेने में सुविधा होगी। हम एक इकाई बराबर सौ रुपए पैमाना ले सकते हैं। इसी तरह हम एक इकाई बराबर दो सौ रुपए यह भी पैमाना ले सकते हैं। चलिए यहाँ हम एक इकाई बराबर सौ रुपए पैमाना लेकर y अक्ष पर बिजली का बिल रुपयों में दर्शाएँगे। इसी प्रकार x अक्ष पर महीने दर्शाएँगे। हम रोहित के लिए इस प्रकार का और मोहित के लिए इस प्रकार का दंड खींचेंगे। अब हम रोहित और मोहित के जून महीने के बिलों को इस प्रकार द्विदंड खींचकर दर्शाएँगे। इसी प्रकार हम सभी महीनों के लिए द्विदंड आलेख खींच लेंगे। अगला उदाहरण, दिए गए द्विदंड आलेख को पढ़कर ज्ञात कीजिए, द्विदंड आलेख में क्या सूचना दी गई है? इस दंड आलेख में क्या सूचना दर्शाई गई है, यह ज्ञात करने के लिए x अक्ष और y अक्ष पर क्या दर्शाया है, यह देखना होगा। साथ में दंडों के युग्म में प्रत्येक दंड क्या निरूपित करता है, यह भी समझना होगा। दर्शाया द्विदंड आलेख क्षैतिज द्विदंड आलेख यानी हॉरिजॉन्टल Double Bar Graph है। यह y अक्ष पर विषयों का नाम तथा x अक्ष पर अंक दर्शाए गए हैं। दंडों के युग्म में लाल रंग का दंड राहुल के अंक दर्शाता है और हरे रंग का दंड विशाल के अंक दर्शाता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि दर्शाए गए द्विदंड आलेख में किसी परीक्षा में विभिन्न विषयों में राहुल और विशाल को प्राप्त अंकों की तुलना की गई है। आपके विचार में राहुल को कौन से विषय पर अधिक ध्यान देना होगा? राहुल के अंकों को लाल दंडों से निरूपित किया गया है। सभी लाल दंडों में सबसे छोटी लंबाई वाला दंड अंग्रेज़ी विषय के लिए बनाया गया है। इसका अर्थ यह है कि राहुल के सभी विषयों के अंकों में से सबसे कम अंक अंग्रेज़ी में आए हैं, इसलिए राहुल को अंग्रेज़ी विषय पर अधिक ध्यान देना होगा। आज हमने देखे दंड आलेख और द्विदंड आलेख से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी कुछ साधारण गलतियाँ देखेंगे।